आप देख रहे हैं news sehar India और मैं हूं अरफाज अहमद डैंग। कल एक स्टोरी हमने आपको दिखाई थी जिसमें डेरा मोहल्ला Ward no 3 चौवादी के कुछ लोग जो हैं दूसरे पक्ष पे ज़मीन हड़पने का एक आरोप लगा रहे थे। वहीं आज अगर हम बात करें, आज हमारे साथ Mohd Ashraf जी हैं जिन पे ये आरोप, अ, जो लगा रहे थे कि इनके द्वारा वहाँ पे जो है दो कनाल का रकबा जो है वो हड़पा जा रहा है। तो हमारे साथ Mohd Ashraf जी हैं, हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं आखिर पूरा मामला है क्या। सर, अ, क्या है पूरा मामला? सबसे पहले, अ, कहाँ रहते हैं आप?
सर मैं डेरा मोहल्ला Ward no 3 में रहता हूँ और मेरा नाम Mohd Ashraf है।
जहाँ पे हम गए थे कल।
जी बिल्कुल सर, उस सर ने उसने झूठ बोला है, डीसी मैडम को गुमराह किया है और वो एक क्रिमिनल है। जो, जो मोहम्मद अजीज़ है वो क्रिमिनल है, उसके ऊपर 20 एफआईआर लगी हुई है। और सर जो झूठ बोल रहा है वो सरकारी ज़मीन है, ये देश शामलाट ज़मीन है, ये मेरे नाम ज़मीन है। और इसमें जो ए, दो कनाल में, इसमें दो कनाल में ये मेरा मकान है और डेढ़ कनाल में ये वाटर टैंक है और दो कनाल में पीछे मस्जिद है। ये सारा सरासर झूठ बोल रहा है, डीसी मैम को गुमराह किया है इसने, तो इसके ऊपर एक कार्रवाई होनी चाहिए।
अशरफ साहब, अ, जिस तरह से कल तहसीलदार, जैसे डीसी मैम ने जो है तहसीलदार को लिखा, तहसीलदार ने नायब तहसीलदार को लिखा, वहाँ पे रेवेन्यू के कुछ लोग तो आए होंगे?
बिल्कुल सर आए हैं, उनको मैं हमने कागज़ दिखाए हैं तो और ये हमारे कागज़ है, देखिए अच्छी तरह से लीजिए, इसको दिखाइए मैडम को ताकि मैडम को पता चलना चाहिए।
क्या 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 कहा रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने, क्या कहा?
रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने कुछ नहीं बोला कि बोला है हम तफ्तीश करेंगे, देखेंगे क्या है क्या नहीं। उन्होंने बोला है कि मालकियत ज़मीन है, सामने बोला है, पुलिस वाले आए थे, एसएचओ साहब आए थे और चौकी अफसर आए थे, उन्होंने देखा है कि ये मालकी ज़मीन है।
अच्छा
उन्होंने बोला है, उस टाइम बोला है, मेरे पास वीडियो पड़ी हुई है इस बात की, देखो आप।
जी। तो, अ, जिस तरह से वो आरोप लगा रहे थे, एक तो वो स्टेट लैंड है, दूसरा वहाँ पे पार्किंग की जाती है, मस्जिद के नमाज वगैरह जो पढ़ने जाते हैं या स्कूल के बच्चे वहाँ पे खेलते हैं, तो वो
सर ऐसा कुछ नहीं है, सरासर झूठ है। आप लोगों को पूछ सकते हैं वहाँ पे ये कौन लोग हैं, ये क्रिमिनल है। मोहम्मद टोला, जो ये, ए, मोहम्मद असगर टोला, ये क्रिमिनल आदमी है और ये एफआईआर लगी हुई है इसके ऊपर 20 से ज़्यादा और एप्लीकेशनें लगी हुई है 100 से ज़्यादा इसके ऊपर। और ये अभी 7 महीने जेल में रह के आया है। ये, ये क्या बोलते हैं इसको, इसको एक मिनट में बताता हूँ आपको। इसने जो पहला मर्डर किया है, ये इसने नूर अहमद का मर्डर किया है 31 दिसंबर 2001 को, और ये 14 जुलाई को इसने हमारे ऊपर हमला किया, जिसमें मेरे भाई को फट मारा इसने और यहाँ से लेकर यहाँ तक काट दिया, जिसमें 28 टांके आए हैं उसको। एक इन्होंने ब्लाइंड मर्डर किया है क्रैशर के ऊपर, जिसमें उसके क्रैशर में उनको पैसे नहीं देते थे ये, उनका कोई 1.5 लाख रुपया था।
नहीं, ये जो, ये जो बात बता रहे हैं आप, इसमें एफआईआर भी लगी है या सिर्फ आरोप लगा रहे हैं?
जी जी सर, एफआईआर लगी हुई है नूर अहमद की और इसको एक दिन सजा नहीं हुई है। ये 7 महीने सजा होती है इसको, वो भी कितने देर के बाद, 20 साल के बाद इसको सजा होती है। ये ब्लाइंड मर्डर है सर। ये जो 14 जुलाई 2017 को ये मर्डर किया गया चाटा क्रैशर के ऊपर, जो क्रैशर है वो चौहान का क्रैशर है, वो भी हड़पा हुआ है सर इसने। और उधर ये वो क्या बोलते हैं इसको, एक एक तालाब है इसके स्कूल के सामने, क्या बोलते हैं उसको, स्कूल का नाम है कुछ, दिल्ली इंटरनेशनल राइजिंग स्कूल के सामने एक तालाब है, वहाँ पे दस कनाल ज़मीन इसने ज़बरदस्ती घेरी हुई है, वो सरकारी ज़मीन है, उसको छुड़ाया जाए। और 400 कनाल ज़मीन पे और इसने कब्जा करके रखा हुआ है। और इसके ऊपर सर काफ़ी सारे इल्ज़ाम लगे हुए हैं, जैसे कि इसने नूर अहमद का मर्डर किया है, फिर उसके बाद इसने चौदह जुलाई को दो हज़ार सतारह को मर्डर किया है, फिर इसने जो इसकी फिर उसके बाद इसने हमारे ऊपर हमला किया है। उसके बाद मैं एक बात और बताना चाहता हूँ आपको, जैसे इसने उसके तेलियों के ऊपर गोली चलाई, फिर इसने उसके बाद ब्राह्मणों के ऊपर गोली चलाई, इसने कम से कम गोली के वारदात ही कम से कम बीस से ज़्यादा की हुई है।
वो तो कानून देख रहा होगा ना, उसमें एफआईआर लगी होगी। वो तो वो तो एक वो तो एक
बिल्कुल सर, एफआईआर इसके ऊपर दर्ज है। जो लड़के कल आपको इंटरव्यू दे रहे थे सर, उनके ऊपर बीस बीस एफआईआर लगी हुई है सर।
जी वो
ये वो ड्रामे कर रहा है, वो इतना होशियार आदमी है कि वो बेवकूफ़ बना रहा है डीसी साहब को जाके। डीसी साहब मौके पर आएँ और देखें ये क्या है। एक मिनट देखना सर, ये अच्छी तरह से लेना, ये ये इसको अच्छी तरह से कवर करो आप, देखो ये क्या है, ये सरकारी है।
ये हो जाएगा, यहाँ से भी हो जाएगा, बैठो आप, यहाँ से भी हो जाएगा।
आ गया सर? हाँ
डीसी साहब को, डीसी जो होता है वो डिस्ट्रिक्ट का मालिक होता है, उसको बेवकूफ़ बनाना कोई खाला जी का घर नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल।
वो पढ़े लिखे होते हैं, आईएएस किया होता है, वो वहाँ उस कुर्सी तक पहुँचते हैं, उसमें बहुत दिमाग लगता है, तो उनको बेवकूफ़ बनाना इतना आसान काम नहीं है।
जी जी ठीक
वक्ती तौर जो उनको ठीक लगा उन्होंने किया। आपने जब रेवेन्यू रिकॉर्ड जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट को दिखाया तो उनका क्या कहना था उस पर?
जी जी। उन्होंने कहा ये शामलाट दे है, माल की ज़मीन है, ये सरकारी ज़मीन नहीं है। फिर भी हम देखेंगे उसके बाद क्या होता है क्या नहीं। बाकी सर मेरा काम बंद है, मैंने उन्होंने बोला कि काम बंद रखो, हमने बंद रखा हुआ है।
आपका काम अभी चल रहा है, बंद हो गया?
डीसी वक्ती तौर मैडम सर मैंने बंद रखा हुआ है।
वक्ती तौर बंद रखना है ना।
मैडम से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि मैं आ, काम चलाया जो है ये, और ये काम चलना चाहिए। मेरे घर में शादी है दस दिन के बाद, ये वो जिद निकाल रहा है कि इनके घर में शादी नहीं होनी चाहिए, जो असली मसला है, मेन मसला है। और इसने सबको तंग करके रखा हुआ है। पूरे आप सरपंच साहब को, जो चौधरी वाले सरपंच हैं, उनको पूछ सकते हैं आप, ये कितना पूरी चौधरी से खौफ में है, परेशान है। और ये जो मैं एक बात
वो जो लोग थे, बच्चे थे, उनके आस पास में पूरा मोहल्ला इकट्ठा हुआ था, वो कौन थे?
सर वो कुछ नहीं थे, वो एक तो उसके टोला है जो मोहम्मद असगर टोला है, उसके लड़के थे, दो लड़के थे, और उसके भाई थे दो, और कोई नहीं था। एक उसका बाप था, एक उसकी माँ थी, और कोई नहीं था उधर।
वहाँ पे जो हमने एप्लीकेशन देखी उस पर वहाँ के पंच ने भी स्टैंप लगाई हुई थी, साइन किए हुए।
पंच सर, हाँ जी जी, मैं पंच के बारे में बताना चाहता हूँ सर आपको। जो पंच है इसने फेक वोटर से तैयार किए हुए हैं। इसने फेक वोटर कहाँ से, ये श्रीनगर के हैं, कुछ कुछ कठुआ के हैं, कोई कहीं का है, कोई कहीं का है, वहाँ का कोई नहीं है। जो असली वहाँ का सरपंच है, हम उसको, कौन सा पंच है, वो हम सदीक को पंच मानते हैं। वहाँ पर वो उसको बोर्ड आए हैं, जो ओरिजिनल बोर्ड है मोहल्ले में, इसको किसी ने बोर्ड नहीं दिए हैं। डेढ़ सौ के करीब बोर्ड हैं जो हमारे डेरे मोहल्ले में है, और इसका जो इसने बाहर से बोर्ड बनाए हुए हैं उससे ये पंच बन गया है।
अब जीता हुआ तो यही है ना,
सर हम मानते ही नहीं है इसको, क्योंकि ये पंच इसने फेक वोटर से बना हुआ है ये।
गवर्नमेंट तो मानती है ना।
सर गवर्नमेंट माने, हम नहीं ना मानते, मोहल्ले में इसको कोई नहीं मानता है कि ये पंच है, ये झूठा है एक नंबर का। और इसने कई लोगों के वहाँ पे, मैं नाम नहीं लेना चाहता, इतना टाइम नहीं है, लोगों के जो, जो इसको वोट नहीं देना है, इनको पता है कि इसने पक्का वोट नहीं देना है, इसने उनके रिजेक्ट करा दिए वोट, हमारे वोट रिजेक्ट करा दिए सर इसने।
अभी आपने रेवेन्यू वालों को अपने डॉक्यूमेंट्स दिए?
मैंने डॉक्यूमेंट्स रेवेन्यू वालों को दे दिए हैं, उन्होंने बोला कोई मसला नहीं, आपकी मालकी ज़मीन है, हम देखते हैं फिर भी आपको बोलेंगे।
मतलब ये वेरीफाई करेंगे, आप चाहते हैं कि जल्द से जल्द वेरीफाई हो और आपका काम, आपका काम जो, हाँ।
सर हमारे घर में शादी है, जल्द से जल्द, बिल्कुल सर जल्द से जल्द होना चाहिए। और मैं एक बात और बोलना चाहता हूँ ये कि ये मैं आईजी साहब के पास गया था, इसने हमारे ऊपर हमला किया है सत्ताईस को ग्यारह बजे इसने अचानक हमला किया हमारे ऊपर बीस आदमी लेके। तो उसके बाद ए, हमने पुलिस बुलाई, पुलिस वाले आए, देखे, उनको पकड़ के लिया, थाने में लिया। हमने ये एप्लीकेशन दी हुई है सत्ताईस की, ये देखना एक मिनट, ये एसपी साहब से मार्क करवा के अट्ठाईस को दी है।
अच्छा, उन्होंने एस एच ओ साहब के लिए लिखी है पुलिस स्टेशन छन्नी में।
हाँ हाँ बिल्कुल, देखिए
जी ठीक है। तो इसमें जो उनके द्वारा आप पे हमला किया गया था, आपने ये आरोप लगाया,
जी जी। उसके बाद सर इन्होंने इन्होंने हमारे पर आठ सात तारीख को फिर हमला किया। और सर ये ए, ए, इन्होंने हमारे पर जो हमला किया रात को दस बजे, दस बजे का हाँ नौ दस बजे का टाइम था।
कारण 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 क्या है?
यही कारण है कि इनको हम दबाएं, किस तरह से इनको परेशान करें। ये जो हमला किया, इनके पास क्या क्या हथियार थे। जो मोहम्मद असगर टोला है, इसके पास एक गन थी, जो मोहम्मद अजीज़ है इसके पास भी गन थी, और इनके पास सर बहुत सारा इलीगल हथियार है जो गवर्नमेंट ना जब्त करना चाहिए। मैडम से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि इसका हथियार जब्त किया जाए।
वो तो पुलिस करेगी बिल्कुल।
और जो मोहम्मद अजीज़ है, इसके पास लोटी लाठी थी और टोका था। और जो अख्तर है, जो मास्टरमाइंड है, हर गेम की कांड करवाता है, ये सारा का सारा जो कांड करवाता है, हर एक बंदे को पूछ सकते हो आप, पूरी चौधरी में पूछो, हर बंदा तंग है, पूरा मोहल्ला तंग है। जो मोहम्मद अख्तर कांड, ये कांड करवाता है, ये इसने मर्डर करवाया है जो नूर अहमद का, इसी बंदे ने मर्डर करवाया है, इसी बंदे ने प्लानिंग करी है, इसी ने मर्डर करवाया हुआ है। और जो दो हज़ार चौदह दो हज़ार सतारह में शायद इसने ये जो क्या बोलते हैं इसको, एक मिनट, एक मिनट मैं दिखाता हूँ।
नहीं, वो तो केसेस चल रहे होंगे ना उनके ऊपर, वो तो कोर्ट डिसाइड करेगा उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया।
हाँ, चौदह जुलाई 2017 को जो ब्लाइंड मर्डर करवाया इन्होंने, उस लेबर वाले के पैसे देने थे, वो इन्होंने क्या किया कि जला के उसको उधर डाल दिया।
लेकिन
जो सलाउद्दीन, मैं एक बात भूल गया हूँ, सलाउद्दीन मौलवी को ये सारा का सारा पता है, वो इधर रहता था, यूपी का था वो, उसने मकान बनाया था, बाद में उसको भी भगा दिया इन्होंने। उसको सारा का सारा पता है कि मर्डर जो ये क्रशर पर मर्डर हुआ है, उसको पूरा का पूरा पता है। और ये जब ये अंदर रह के आया जी,
ये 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 सारी बातें जो आप हमें मतलब ये बता रहे हैं, ये आपने पुलिस को बताई?
हाँ पुलिस को सर बताई कि सामने आने को कोई तैयार नहीं है, ये ब्लाइंड मर्डर हुआ है, इसका तफ्तीश होनी चाहिए।
मतलब आप तो सामने, आप तो सामने ही जा रहे हैं ना, आपको दुनिया, आपको दुनिया दे, तो आपने बताने की कोशिश की?
मैं सामने आ चुका हूँ, मैं सामने आ चुका हूँ। अब बिल्कुल मैं बताऊंगा सर, मैं हमने बताने की कोशिश भी की है।
जी, पुलिस ने कार्रवाई नहीं की।
हाँ मैंने बताने की कोशिश, अब क्या पुलिस कार्रवाई कर रही है नहीं कर रही है वो तो पुलिस के ऊपर है, ठीक है। बाकी आईजी साहब के पास मैं गया था, ये शायद मैं सताईस या अट्ठाईस को गया था और आईजी साहब ने बोल फ़ोन किया था H S S H O साहब को, बोला कि इसके ऊपर एफआईआर लगाओ, इसको अंदर डालो। ये फिर से वही हरकतें कर रहा है। और जज साहब से मैं अपील करना चाहता हूँ, इसकी जमानत कैंसिल कर की, की जाए। जो मोहम्मद असगर टोला है, इसकी जमानत कैंसिल की जाए और इसको वापस सलाखों के पीछे डाला जाए। ये मतलब सुधरने का इसको कोई पता ही नहीं है।
नहीं, वो तो चलो कानून अपना काम अपने तरीके से करेगा, लेकिन आप मेरे को एक बात बताइए, जो आपका प्लाट है, अभी जो प्लाट का इशू बना हुआ है, आपने डॉक्यूमेंट्स रेवेन्यू डिपार्टमेंट को दे दिए हैं, मतलब आप बता रहे हैं कि ये मालकी जगह है, उनका कहना है कि ये स्टेट लैंड है।
जी जी
हमारा मेन इशू वो है। सुने सुने आप मेरी बात सुने।
बिल्कुल सर, इसी को तकलीफ है और किसी को तकलीफ नहीं है उधर।
हाँ चलें, जिसको भी तकलीफ़ है, तो उन्होंने बताया कि ये इलीगल है या स्टेट लैंड है, इस पर आप आपके द्वारा Mohd Ashraf के द्वारा जो है कब्जा किया जा रहा है।
हाँ।
अब आपने रेवेन्यू डिपार्टमेंट को जो है आपने डॉक्यूमेंट दे दिया, आप बता रहे हैं कि ये मालकी जगह है। अब रेवेन्यू डिपार्टमेंट उस पर वेरीफाई करेगा। आप ये चाहते हैं कि उस पर जल्द से जल्द जो है वेरीफाई करे और अगर आपकी ज़मीन निकलती है तो आपको जो है वो हवाले की जाए।
जल्द से जल्द वेरीफाई हो और सर मेरी ज़मीन है, मेरा आंगन है, मैं खुली पड़ी थी और मैं कागज़ भी है, कागज़ मैं दिखा रहा हूँ ना, देखिए आप कागज़ क्यों नहीं देख रहे हो?
वो कागज़ कागज़ बोलेंगे ना
देखो इसमें लिखा हुआ है, दो कनाल में मेरा मकान है, दो कनाल में मस्जिद है, डेढ़ कनाल में वाटर टैंक है आगे, ऐसा कुछ नहीं है।
सर, वो तो रेवेन्यू डिपार्टमेंट रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने देखना है ना, मतलब वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने देखना है ना। अब हमने हमारा काम है दिखाना, तो लेकिन वेरीफाई तो रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने करना है ना, जब जगह कौन सी है, मालकी है, स्टेट है, क्या है, वो तो रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने करनी है ना।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अब आप ये चाहते हैं कि जल्द से जल्द वेरीफाई किया जाए।
जल्द से जल्द सर वेरीफाई भी किया जाए और इसको पीएसए के तहत जो पहले भी पीएसए लगा हुआ है और एक पीएसए और लगा के इस मोहम्मद असगर टोला को अंदर डाला जाए। और जो इसका भाई है जो छुपा हुआ है, बैक फुट पे काम कर रहा है, ये मोहम्मद अख्तर कांडी कांडी ये कांड करवाता है लोगों, सारों को पता है, इसी ने मर्डर करवाए हैं, यही हर जगह गोलियां चलवाता है और यही सब कुछ करवा रहा है। जो मोहम्मद मजीद ये अजीज़ चौधरी जो कल साथ में चढ़ा हुआ था, ये जंगल में सोता है और ये घर में नहीं सोता है। ये कम से कम जब एक साल से ये बिल्कुल फरार है, पुलिस इसको ढूंढ रही है, मगर ये बंदा आज अचानक डीसी साहब के सामने जाता है, कहाँ से क्या इसने करवाया, क्या नहीं करवाया, इसके खिलाफ बीस एफ I R हैं।
अच्छा अशरफ साहब, आपने दो चार लोग भी यहाँ पे लाए हैं, ये कहाँ से हैं?
ये तो सर अगर आप हमारे घर पे चलेंगे, हमारी फैमिली होगी वहाँ पर और लोग आएंगे, उधर आपको अच्छी तरह से पता चल जाएगा ये बंदा क्या है और कितना परेशान करके रखा हुआ है इस बंदा ने।
ये तो आपके साथ में होंगे जो आपके साथ में बैठे हैं।
हाँ ये तो हमारे साथ ही है, पर ये उधर ही रहते हैं।
तो कहाँ रहते हैं आप?
इन्हीं के मोहल्ले में रहते हैं हम वहाँ पे।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सुल्तान है।
सुल्तान भाई, जिस तरह से Mohd Ashraf साहब जो आरोप लगा रहे हैं, तो क्या कहना चाहेंगे आप?
जी जी। सर इनको बहुत परेशान करके रखा हुआ है सर। जो इन्हीं की जगह इनके पास प्रूफ है, तो इनको हर शुरू से सर अभी तक दबाने की कोशिश कर रहे हैं और दबा ही रहे हैं।
कारण?
सर कारण यही है कि दुख करते हैं सर इनसे बहुत ज़्यादा।
दुख है उनको,
जी, जलन वगैरह जो भी है।
जलन करते हैं।
ये इनका कोई आपस में रिलेशन है या वैसे ही अड़ोस पड़ोस?
सर रिलेशन वगैरह कुछ भी नहीं है सर, कुछ भी नहीं है।
जी।
तो जितना सब इन्होंने बताया कि मतलब जो भी कहा इन्होंने, तो इसमें कितनी सच्चाई है?
सर ये ये तो बिल्कुल सच बोल रहे हैं।
अच्छा।
तो वो झूठ फ्रॉड तो वो बहुत बोलते हैं, ठीक है सर। बाकी ये है कि वो मैंने सुना है वो क्रिमिनल हैं, वो है भी हैं वहाँ पे, तो उन्होंने हर किसी को डराते हैं वहाँ पे सबको।
चलो ठीक है अ, अशरफ साहब, अब आपका
सर एक बात मैं बोलना चाहता हूँ कि ये बंदे जो है ये हमारी फैमिली के और मेरे और सबके, ये जितनी मेरी पूरी फैमिली है इसके जुम्मेवार हैं। जो अगर कुछ होता है, ये मैं इनका नाम लेना चाहता हूँ, ये बंदे कौन है, ताकि सबको पता चले, पूरे इलाके को पैसे भी पता है फिर भी पता चलना चाहिए। ये जो इसका नाम लेना चाहता हूँ मोहम्मद असगर टोला, उसके बाद मोहम्मद फरमान बैक फुट पर छपा हुआ है, उसके बाद जो आता है मोहम्मद अख्तर, अजीज़ चौधरी, मोहम्मद मजीद, अ, मौज़म और उमर, जो इसके लड़के हैं, ये सभी के सभी बदमाश हैं। अगर कुछ होता है मेरी फैमिली को और मेरे को कुछ होता है, प्रशासन और ये जिम्मेदार होंगे।
चलें चलें, शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने के लिए। थे Mohd Ashraf साहब, जिनकी अ, जिन पे ये आरोप लगाया गया था कि ये स्टेट लैंड को जो है कब्ज़ा कर रहे हैं चौधरी में, डेरा मोहल्ला वार्ड नंबर तीन में। और जिस तरह से ये डॉक्यूमेंट्स कुछ लेके आए हैं, दिखा रहे हैं कि इनकी मलकियत जगह है और रेवेन्यू डिपार्टमेंट को भी इनके द्वारा जो डॉक्यूमेंट्स दिए गए हैं और इनकी ये अपील है कि अ, इस पर जल्दी से जल्दी जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट जो है वो कार्रवाई करे और अ, अगर मालकी जगह निकलती है तो उनके हवाले करे, ताकि इनकी जो घर में कुछ फंक्शन है या शादी है वो सही तरीके से हो पाए। फ़िलहाल हमारा फ़र्ज़ बनता था कि हम दूसरे पक्ष को भी जो है बोलने का मौका दें और आप जनता तक पहुंचाएं। अब इसमें सच कौन बोल रहा है, झूठ कौन बोल रहा है, वो एजेंसीज़ का काम है और डिपार्टमेंटों का काम है कि वेरीफाई करें। और जिस तरह से ये आरोप लगा रहे हैं तो उसमें भी अ, जितनी भी इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज़ हैं या जिनका ये काम है, अ, कर्तव्य बनता है, उनको चाहिए कि इनसे संपर्क करें और इनसे जो इनके पास अ, कोई भी प्रूफ है या कुछ भी है जिस तरह से बनता है तो करें, इनके साथ बात करें। फिलहाल दीजिए इजाज़त, मैं अरफाज़ अहमद डैंग, कैमरामैन शाहनवाज के साथ।